एक तरफ सातवें चरण के शिक्षक अभ्यर्थी नए नियमावली से परेशान है, सड़क पर आंदोलन कर रहे हैं, अलग-अलग नेताओं से मिलकर के गुहार लगा रहे हैं कि किसी तरह से परीक्षा की बातें वापस हो जाए। और दूसरी ओर शिक्षा विभाग और बीपीएससी मीटिंग कर रही है कि जून तक जो है विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। ऐसे में एक बार फिर से शिक्षक अभ्यर्थी भड़क चुके हैं और सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं।
कुमार जी, सबसे पहले ये आप बताइए कि STET19 प्रतियोगिता परीक्षा लिया गया था कि नहीं लिया गया था? हमको हाँ या ना में जवाब चाहिए। दूसरा नंबर बात, आपने जो 2023 काला फरमान लाया है उसमें आपने बीपीएससी से परीक्षा की जो बात कही है, बीपीएससी परीक्षा जो लोक सेवा आयोग बनी है वह ग्रेड ए और बी की एग्जाम कंडक्ट करती है, ग्रुप सी की एग्जाम नहीं कंडक्ट करती है। तो इस पे भी आप स्पष्ट होइए कि ये एग्जाम ग्रुप सी की कंडक्ट करेगी किस आर्टिकल के तहत। तीसरी नंबर बात, आप जो प्राइमरी सिक्स टू एट और हाई स्कूल हाई प्लस टू का जो एग्जाम लीजिएगा बीपीएससी से, उसमें ग्रेड पे क्या होना चाहिए? नियम के तहत पीआरटी का बयालीस सौ ग्रेड पे होना चाहिए, टीजीटी का छियालीस सौ और पीजीटी का अड़तालीस सौ ग्रेड पे होना चाहिए। आकर्षक वेतन ढकोसलाबाजी से नहीं काम चलेगा। चौथी बात, सरकार एक टाइमलाइन फिक्स करे, एग्जाम कब लेंगे, एग्जाम का रिजल्ट कब देंगे और ज्वाइनिंग किस डेट को देंगे, ये चीज होना चाहिए। पिछले चार साल से जिस तरीके से STET19 को बर्बाद कर दिया गया, फिर आप एग्जाम लीजिएगा, फिर धांधली होगा, फिर जांच बैठेगी, फिर री एग्जाम होगा। हम लोग यह बर्दाश्त नहीं करेंगे। सीधा सीधी बात है, हम लोग को एक डेट लाइन चाहिए, उस डेट लाइन पे होना चाहिए। और दूसरी नंबर बात, जिस तरीके से आपने STET19 को बर्बाद कर दिया, हम लोग भी शिक्षक अभ्यर्थी आप प्रण ले लिए हैं कि नीतीश कुमार जी जब तक आपको धरती कुमार नहीं बना देंगे तब तक प्रण नहीं छोड़ेंगे। चौबीस और पच्चीस के चुनाव में हम आप लोग को धरती कुमार बना देंगे। नीतीश कुमार जी याद रख लीजिएगा, बर्बाद जिस तरीके से हम लोग को किया STET19 को, हम लोग भी बर्बाद कर देंगे, पूरे बिहार के जनता बर्बाद कर देंगे। और दूसरी नंबर बात, आप जो सत्तर साल से कुकर्म किए हैं, शिक्षा विभाग को बर्बाद कर दिए हैं, क्या STET19 शिक्षक अभ्यर्थियों के खून से धोना चाहते हैं? कदापि नहीं। हम लोग कोर्ट में जा रहे हैं, आपके इस काला फरमान को चैलेंज कर रहे हैं और कोर्ट से हमें विजय मिलेगी। संविधान पे हमें विश्वास है, हमें विजय मिलेगी। माननीय चीफ जस्टिस साहब पे विश्वास है, हमें विजय मिलेगी। नीतीश कुमार जी सावधान हो जाइए। STET19 एक प्रतियोगिता परीक्षा था और इसको आपने बर्बाद किया अपने अहंकार के कारण। अहंकार को नाश कर देंगे दो हज़ार चौबीस और पच्चीस में, याद रखिएगा। बिहार की शिक्षक अभ्यर्थी, बारह लाख शिक्षक अभ्यर्थी आपको धरती कुमार जब तक नहीं बना देगा तब तक छोड़ेगा नहीं।
तो सुना आपने कि किस तरह से जो शिक्षक अभ्यर्थी है उन्होंने बताया कि सातवें चरण की जो जो STET19 की जो परीक्षा हम लोगों ने दी है वो परीक्षा था या नहीं था, उससे आप क्लियर कर दीजिए। लेकिन अगर आप फिर से परीक्षा लेते हैं तो एक चीज़ नीतीश कुमार को चैलेंज करते हुए उन्होंने बताया है कि परीक्षा तो आप ले लीजिए, लेकिन 2024 और 25 के चुनाव में नीतीश कुमार को धरती कुमार बना करके ही दम लेंगे। ऐसे में अब देखना होगा कि परीक्षा वापस होती है या फिर परीक्षा लेकर के ही सरकार अपनी जिद पर अड़ती है। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे KASHISH NEWS के साथ। पटना से कितना की रिपोर्ट।